Hello students, welcome to Shiv Shankar ji के जीएस। शिवशंकर जी के जीएस में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग का चल रहा था पारामेडिकल प्रवेश परीक्षा 2022 के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पीएम और पीएम दोनों के लिए। आज आपका हिंदी से रचना एवं रचनाकार का है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआई क्वेश्चन। वीडियो पूरा देखिएगा और एक एक क्वेश्चन अच्छे से समझिएगा। तो पहला क्वेश्चन कहता है, कामायनी महाकाव्य के रचनाकार का नाम है। Option A Ramdhari Singh Dinkar, option B Keshavdas, option C Jaishankar Prasad और ऑप्शन डी चंदवरदाई। तो कामायनी महाकाव्य के जो रचनाकार हैं वो हैं आपका जयशंकर प्रसाद। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है, पृथ्वीराज रासो ऑप्शन ए किनका रचना है? जयदेवा का, option B Chandwardai, option C Keshavdas और ऑप्शन डी भगवती चरण वर्मा। तो पृथ्वीराज रासो जो रचना है वो चंदवरदाई का है। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, त्रिशंकु जो रचना है किनका है? Option A Sachidanand Agyeya, option B Rajendra Prasad, option C Ramchandra Shukla और ऑप्शन डी महादेवी वर्मा। तो त्रिशंकु जो है वह आपका सच्चिदानंद अज्ञेय का लिखा हुआ है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, पंच परमेश्वर किनका लिखा हुआ है? ऑप्शन ए सुमित्रा नंदन पंत और ऑप्शन बी प्रेमचंद और ऑप्शन सी मैथिली शरण गुप्त और ऑप्शन डी रामधारी सिंह दिनकर। तो पंच परमेश्वर जो लिखा हुआ है वह आपका मुंशी प्रेमचंद का लिखा हुआ है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, पल्लव, पल्लव किनकी रचना है? Option A Ravishankar Prasad, option B Ramchandra Shukla और ऑप्शन सी सूर्यकांत त्रिपाठी और ऑप्शन डी जयशंकर प्रसाद। तो पल्लव जो रचना है यह पल्लव रचना जयशंकर प्रसाद का है। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, गबन, गबन किनकी रचना है? Option A Shyam Sundar Das, option B Ramchandra Shukla और ऑप्शन सी मुंशी प्रेमचंद और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो गबन जो रचना है वह है आपका Munshi Premchand. Right answer option number C. उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, अष्टाध्यायी, ऑप्शन ए में दिया है Panini, option B Premchand, option C Valmiki और ऑप्शन डी वेद व्यास। तो अष्टाध्यायी किनका रचना है? अष्टाध्यायी जो रचना है पाणिनि का है। तो right answer option number A. उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि वैदेही वनवास किनकी रचना है? ऑप्शन ए में दिया है राम नरेश त्रिपाठी, ऑप्शन बी में दिया है सत्यनारायण कविरत्न और ऑप्शन सी में दिया है अयोध्या सिंह उपाध्याय और ऑप्शन डी में दिया है मैथिली शरण गुप्त। तो वैदेही वनवास जो है यह आपका अयोध्या सिंह उपाध्याय का लिखा हुआ है। Right answer option number C.
उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है पलास बन किनकी रचना है? Option A Jainendra Kumar, option B Maithili Sharan Gupt, option C Balkrishna Sharma और ऑप्शन डी नरेंद्र शर्मा। तो प्लास वन जो रचना है वो नरेंद्र शर्मा का है। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद फिर आपका अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि कुरुक्षेत्र किनकी रचना? ऑप्शन ए में दिया है रामधारी सिंह दिनकर, ऑप्शन बी भारतेंदु हरिश्चंद्र और ऑप्शन सी गांधी और ऑप्शन डी केशव दास। तो कुरुक्षेत्र, कुरुक्षेत्र के जो रचनाकार हैं वो हैं आपका रामधारी सिंह दिनकर। तो right answer option number A. उसके बाद फिर आपका अगला नंबर क्वेश्चन कहता है झरना किनकी रचना है? ऑप्शन ए में दिया है जयशंकर प्रसाद, ऑप्शन बी में दिया है सुभद्रा कुमारी चौहान और ऑप्शन सी महादेवी वर्मा और ऑप्शन सोहनलाल द्विवेदी। तो झरना जो रचना है वह आपका रचना जयशंकर प्रसाद का है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है रामचंद्रिका किनकी रचना है? Option A Maithili Sharan Gupt, option B Keshav Das का, ऑप्शन सी तुलसीदास और ऑप्शन डी प्रभाकर। तो देखिए रामचंद्रिका जो रचना है वह किए थे केवस केशव दास ने। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि जयद्रथ वध किनकी रचना है? Option A Mahadevi Verma, option B Sumitra Nandan Pant और ऑप्शन सी जयशंकर प्रसाद और ऑप्शन डी मैथिली शरण गुप्त। तो जयद्रथ वध का जो रचना किए थे वो लिखे हैं आपका मैथिली शरण गुप्त। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है कि उर्मिला किनकी रचना है? ऑप्शन ए में दिया है Balkrishna Sharma Naveen, option B Suryakant Tripathi Nirala, option C Subhadra Kumari Chauhan और ऑप्शन डी महादेवी वर्मा। तो उर्मिला जो रचना किए हैं वो किए हैं बालकृष्ण शर्मा नवीन। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद फिर आपका अगला नंबर क्वेश्चन कहता है गीतिका किनकी रचना है? Option A Nirala, option B Hariaudh, option C Jaisi और ऑप्शन डी नवीन। तो गीतिका जो रचना की है वो निराला की है। Right answer option number A. उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है प्रभात फेरी किनकी रचना है? Option A Kedarnath, option B Narendra Sharma और ऑप्शन सी वीरेश्वर सिंह और ऑप्शन डी निराला। तो प्रभात फेरी जो रचना है वो नरेंद्र शर्मा का है। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है प्रेम वाटिका किनकी रचना है? ऑप्शन ए में दिया है रविंद्र भ्रमर, ऑप्शन बी शिव सिंह और ऑप्शन सी निराला और ऑप्शन डी भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो प्रेम वाटिका जो रचना है वह आपका भारतेंदु हरिश्चंद्र का है। Right answer option number D.
उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है, मृगनयनी उपन्यास जो है किनकी रचना है? Option A Jainendra, option B Vrindavan Lal Verma और ऑप्शन सी प्रेमचंद और ऑप्शन डी मैथिली शरण गुप्त। तो मृगनयनी उपन्यास के जो रचनाकार हैं वो हैं प्रेमचंद। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद फिर आपका अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, प्रिय प्रवास किनकी रचना है? Option A Mahadevi Verma, option B Makhanlal Chaturvedi और ऑप्शन सी हरिऔध और ऑप्शन डी मैथिली शरण गुप्त। तो प्रिय प्रवास जो रचना है वो हरिऔध का है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, लोकायतन किसकी रचना है? Option A Sumitra Nandan Pant, option B Maithili Sharan Gupt, option C Shyam Narayan Pandey और ऑप्शन डी अयोध्या सिंह उपाध्याय। तो लोकायतन का जो रचनाकार हैं वो हैं आपका सुमित्रा नंदन पंत। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए। तो स्टूडेंट्स ये था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हमारे चैनल पर बने रहिएगा।